Animal किस किस ने देख ली? यकीनन बहुत से आपने मीम्स भी पढ़ ली होंगी और वो वाला डायलॉग सुन रहा हूँ, सुनाई देता है, बहरा नहीं हूँ मैं, ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड भी कर रहा है, मीम्स भी चल रही हैं और बहुत सारी रिव्यूज़ भी आ रहे हैं, स्पेशली भारतीय जो है वो रियासतों से, और बहुत से लोग animal movie देखने के बाद अपने रिव्यूज़ कुछ अच्छे नहीं दे रहे। बहुत ज़्यादा नेगेटिव लोग बड़े डिसअपॉइंटेड हैं कि इतने शौक से movie देखने गए थे लेकिन क्या देखने को मिला। तो थोड़ा सा आज की वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि animal movie का कॉन्सेप्ट है क्या, ये अपना ओरिजिनल कॉन्सेप्ट है भी या फिर चुराया गया है बॉलीवुड का, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्टाइल है कि अक्सर जो है वो कॉपी किया जाता है जो दुनिया के नामवर movie मेकर्स हैं उनके कॉन्सेप्ट्स को, उनके आइडियाज़ को, और समटाइम अपना ही आइडिया रीमेक किया जाता है। तो कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करेंगे और ख़ास बात जो आज की वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करेंगे कि अल्फ़ा मेल क्या होता है, फेमिनिज्म क्या होता है, मैस्कुलिनिटी और उसके साथ साथ मिसोजिनिस्ट होने में क्या माइनर सा थिन लाइन डिफरेंस है। मैं हूँ Rooba Arooj और आप लोग देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। तो नाजरीन, बात हो रही है फिल्म animal की, जिसमें एक ऐसे नौजवान का जो रोल प्ले करते हैं ranbir kapoor, जो कि बहुत ज़्यादा अपने आप को पावरफुल अल्फ़ा मेल समझता है। बचपन से उसने अपने जो वालिद हैं उनकी बहुत ज़्यादा इग्नोरेंस को बर्दाश्त किया। उसके वालिद के पास उस बच्चे के लिए टाइम ही नहीं होता था, जिसकी वजह से वो काफ़ी दफ़ा डिस्टर्ब भी रहता था और हर बर्थडे पे इंतज़ार करता रहता था अपने वालिद की कि वो उसको वक्त दें। इसी तरह से इस movie में थोड़ा सा ग्रेजुअली एक बच्चे को ग्रो होते हुए दिखाया गया है कि उसको जब इग्नोर किया जाता है उसके पेरेंट्स की जानिब से, स्पेशली फादर की जानिब से, तो उसकी पर्सनैलिटी में कौन सी कमियां रह जाती हैं, कहाँ पे वो अपनी पावर मनवाना चाहता है और कहाँ पे वो थोड़ा सा डिसेंसिटाइज होके या मिसोजिनिस्ट होके रिएक्ट करता है। तो आ, सबसे पहले अगर हम movie के बिज़नेस की बात करें तो नो डाउट movie जो है वो इस वक्त आ, तमाम तर स्क्रीन्स के रिकॉर्ड तोड़ रही है और पहले दिन में ही बहुत बड़ा रिकॉर्ड तोड़ा गया और अब तक जो है वो बड़ी दुनिया में जो सबसे ज़्यादा बिज़नेस करने वाली मूवीज़ हैं उनकी फ़हरिस्त में आ चुकी है। तो इसको सबसे ज़्यादा जो एक हाइप मिल रही है वो इस पे होने वाले criticism की वजह से मिल रही है। कहा जा रहा है कि इस फिल्म में जो इसके संदीप वांगा हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा एक मिसोजिनिस्ट रोल दिखाया है, औरतों की बहुत ज़्यादा तहज़ीक दिखाई है, इस तरह के डायलॉग्स इस्तेमाल किए हैं, इस तरह की सिचुएशंस क्रिएट किए गए हैं जिसमें जो है वो बिल्कुल तहज़ीक की जा रही है ख़वातीन की। तो दोनों एंगल से जानने की कोशिश करेंगे हम, movie के अच्छा या बुरा होने की बात बिल्कुल नहीं करेंगे, लेकिन movie असर अंदाज़ हो रही है हमारे लोगों पे जिसकी वजह से रिएक्शन आ रहा है। तो ये movie की सबसे बड़ी कामयाबी होती है। वो आपको पसंद आती है या नहीं पसंद आती, लेकिन आप देखते हैं ये उसकी कामयाबी होती है। तो इस लिहाज से ये movie बहुत कामयाब रही है। एक्टिंग की बात करें तो एक्टिंग में तो ranbir kapoor ने जो है वो बिल्कुल सब बहुत से बड़े बड़े हीरोज़ को पीछे छोड़ दिया है। जो रोल उन्हें दिया गया उसको इतना डीपली जाके उन्होंने निभाया है कि वो बहुत लोग जो है वो अपने साथ लिंक कर रहे हैं।
अब अगर उसमें एक बेटे के तौर पे रोल दिखाया जाए और अगर एक भाई के तौर पे रोल दिखाया जाए और उसके साथ साथ जो है वो एक शोहर या बॉयफ्रेंड, जो भी आप टर्म इस्तेमाल करना चाहें, उसके तौर पे रोल दिखाया जाए तो डिफरेंट है। और फिर एक सवाल यहाँ पे रुक के ज़रा मैं अपने तमाम देखने वालों से पूछना चाहूँगी कि क्या हमारे इर्द गिर्द ऐसे टॉक्सिक मर्द मौजूद नहीं होते? तो फिर किस चीज़ का एतराज़? हाँ, और अगर आप हॉलीवुड मूवीज़ देखते हैं, सीजन्स देखते हैं, तो क्या वहाँ पे इस तरह का एक्शन, थ्रिलिंग और इस तरह के करेक्टर्स, टॉक्सिक करेक्टर्स नहीं दिखाए जाते? बिल्कुल दिखाए जाते हैं। तो फिर क्या चीज़ है जो हज़म नहीं हो रही? असल में मामला ये है कि बॉलीवुड जो कि हमेशा से रोमांस और एक typical sort of love story के अराउंड घूम रहा था, उसने थोड़ा सा चेंज किया है, एक नया कॉन्सेप्ट जो है वो इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि संदीप वांगा को जो है वो ऑलरेडी पता था कि उन्हें इस तरह के criticism का सामना करना पड़ेगा, और बिल्कुल ठीक भी है। हमारी सोसाइटी में तो ऐसा नहीं होता, हम तो सोचते हैं कि हमारे तो मर्द हैं वो दूध के धुले हैं, इंडिया पाकिस्तान की बात कर रही हूँ या एशिया की बात कर रही हूँ, और हम तो सोच भी नहीं सकते कि मर्द जो है वो इस तरह की सोच रखते होंगे ख़वातीन के बारे में। तो क्या अगर आप मर्द हज़रात हैं और देख रहे हैं तो क्या ये सोच रियलिटी के बहुत क्लोज़ नहीं है, या फिर आपको ये बात बुरी लग रही है कि हमारी अंदर की पर्सनैलिटी कैसे पढ़ ली गई है और कैसे इतना खोल खोल के आप सब कुछ बता रहे हैं? इसमें तो हमारी माएँ बहनें भी देख रही हैं, ये सोच तो सिर्फ दूसरों की माओ बहनों के लिए होती है। तो आ, मैं तो इसको जो है वो टेन बाई टेन मार्क्स दूंगी एज अ movie, लेकिन इसमें जो चीज़ें दिखाई गई उसको थोड़ा सा क्लैरिफाई करेंगे। सबसे पहले अल्फ़ा मैन एक कॉन्सेप्ट दिखाया गया बहुत स्टार्ट में कि अल्फ़ा मैन क्या होता है, तुम्हें पता है, वो आदमी जो कि बहुत ताकतवर है और वो वो जो है वो बहुत सारी पावर रखता है और वो दूसरे मर्दों से इसलिए मुख्तलिफ है क्योंकि वो शिकार कर सकता है, और एक कॉन्सेप्ट ऑफ पावर दिखाया गया अल्फ़ा मैन के लिए। लेकिन अल्फ़ा मैन की रियल डेफिनेशन ये नहीं है। Alpha man is something like कि जो बहुत ज़्यादा पावरफुल तो है, लेकिन वो अपनी पावर और एग्रेशन का पॉजिटिव इस्तेमाल करता है। इसकी मिसालें अगर हम दें तो दुनिया के जो बादशाह गुज़रे हैं, जो इम्पीरियर्स गुज़रे हैं और जो एक सेंचुरीज़ गुज़री हैं, जिन लोगों ने सेंचुरीज़ रूल किया वर्ल्ड पे, इसकी एग्जांपल वो मर्द हैं। फिर औरत पे पावर दिखाना नेवर एवर थिंक लाइक कि ये अल्फ़ा मैन की निशानी होती है, जबकि इस movie में मिस्टेक की गई। अच्छा, फिर फेमिनिज्म को बड़े अजीब तरीके से इसमें प्रिडिक्ट किया गया। और फिर अगर हम थोड़ी सी जो एक माइनर डिफरेंस है मैस्कुलिनिटी और मिसोजिनी, इन दोनों में बड़ा माइनर सा डिफरेंस होता है जो कि शायद जिसके साथ वो इंसाफ नहीं कर पाए इसके राइटर या डायरेक्टर जिसने भी इस सारे जो है वो सिस्टम को प्रोसीड किया। फिर इसमें एक चीज़ जो आपको नज़र आएगी और ये हमारे एशियन माशरे का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है जिस पे हम बात नहीं करते, औरत के साथ जो मर्द का बर्ताव है on the basis of power, वो इस movie में दिखाया गया है और ये रियलिटी है हमारे हमारी सोसाइटी की। आप अपनी पावर जो है वो शो करने के लिए बाज़ औक़ात औरत पे हाथ भी उठाते हैं, हुक्म भी जमाते हैं, अपना अपनी राय से इत्तेफाक भी करवाते हैं। और कितने परसेंट आपके इर्द गिर्द ख़वातीन ऐसी नहीं हैं या आप नहीं जानते किसी को भी जो सिर्फ पावर के डर से, मर्द के पावरफुल होने के डर से उसकी बहुत सी बातें मान लेती है, चाहे वो बीवी के रूप में हो, चाहे बहन के रूप में हो, चाहे माँ के रूप में हो, जिस भी रूप में हो। तो आ, फिर अगेन वही कहेंगे कि क्या गलत दिखाया गया है? क्या ये सब कुछ आपको बॉलीवुड से हट के कभी हॉलीवुड अगर देखी हो या कोई और सिनेमा देखा हो तो वहाँ नज़र नहीं आता। वहाँ तो एक्शन, इन ह्यूमन एक्शन दिखाया जाता है जो कि शायद एक नॉर्मल जहन के लोग नहीं जो है वो देख पाते। फिर ये एतराज़ किया गया कि बच्चे अगर ये movie देखेंगे तो इस तरीके से जो है वो उनकी ग्रो ग्रो अप जो है वो उनकी बेसिकली इस तरह से उनकी तरबियत होगी। तो क्या आपने अपने बच्चों की तरबियत मूवीज़ के थ्रू करवानी है? मूवीज़ तो सम टाइम या मीडिया, कोई भी जो है मीडियम है, वो आपके माशरे की रियलिटी को दिखा रहा होता है और बाज़ औक़ात कुछ डायरेक्टर्स, कुछ राइटर्स वो रियलिटी दिखा देते हैं जो हम छुपाना चाहते हैं, dark side of our society, जिसको हम दुनिया को नहीं दिखाना चाहते लेकिन वो हमारे हमारे माशरे में हमारी पर्सनैलिटी के साथ अटैच होती हैं। सबसे ज़्यादा एतराज़ इस movie पे जो मर्द हज़रात हैं उनकी तरफ से किया जा रहा है कि ऐसे नहीं होते मर्द, ऐसा नहीं होता, ये चीज़ें क्यों दिखाई जा रही हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारे दरमियान में मौजूद होते हैं, बहुत नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन रियलिटी में एनिमल्स का रोल प्ले कर रहे होते हैं। अ टॉक्सिक मैन और अ टॉक्सिक वुमेन एक animal से कम तो नहीं है जो दूसरों की ज़िंदगी जहन्नुम बना दे। यही इस movie में कॉन्सेप्ट दिखाया गया है। और फिर बड़ी खूबसूरत चीज़ जो इस movie में मुझे लगी कि a man is a product of its environment. कैसा इन्वायरमेंट मिल रहा है, आपकी स्कूलिंग कहाँ हो रही है, आप किसके साथ उठते बैठते हैं, आपकी टीचर कैसी हैं, आपके वालिदैन का इतना हार्श रवैया है। और ये तो साइकोलॉजिकली आप रिसर्चेज उठा के देख लें इंटरनेशनल, आपको हज़ारों रिसर्चेज मिल जाएंगी जो कि बताती हैं कि अगर अब्यूसिव बिहेवियर ऑफ पेरेंट्स बच्चे को सामना करना पड़ता है तो वो ऑटोमेटिकली अब्यूसिव बिहेवियर उसका उसकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाता है और वो उस वक्त वो उसको अप्लाई करता है जहाँ पे वो ज़्यादा पावरफुल हो और उसकी औरत, उसकी बीवी या बहन जो भी उससे कम पावरफुल हो। ये कॉमन है, आप अपने इर्द गिर्द उठा के तो देखें मिसालें। वो बच्चा जिस पे बचपन से रोब जमाया गया हो बाप की तरफ से या माँ की तरफ से या जिसकी भी तरफ से, जब उसको पावर मिलती है तो क्या वो अपना उसको रेसिप्रोकेट नहीं करता? इसी तरह से टीचर्स का बड़ा रोल है, जो टीचर्स इतने बुरे तरीके से पढ़ाते हैं, हार्शली पढ़ाते हैं, बच्चों को मारते ही रहते हैं, तो वो वापस अगर खुदा ना ख्वास्ता वो बच्चे अगर टीचिंग की फील्ड में चल जाते हैं तो वो वही चीज़ जो है वो उसको आगे से रेप्लिकेट कर रहे होते हैं। तो एज अ पेरेंट, फादर और मदर, फादर मोस्टली टीचर, आप बच्चे के हीरो होते हैं, वो आपको कॉपी कर रहा होता है, वो कहीं ना कहीं वो चीज़ उसके अनकॉन्शियस में रह जाती है जो कि वो बड़ा होकर कहीं भी अप्लाई कर सकता है।
इसमें बड़ी एक इंटरेस्टिंग एग्जांपल जो है वो मेरे जहन में आ रही है और मैं उसको बिल्कुल कोट करना चाहूँगी। एक बहुत बड़े जो है वो बादशाह गुज़रे हैं, मैं बिल्कुल उसकी कोई कोटेशन साइटेशन नहीं दे सकती, लेकिन वाक़या मुझे याद है। उन्होंने अपने बेटे को पढ़ने के लिए एक उस्ताद के पास भेजा और उन्हें कहा कि इसने कल को जो है वो मुल्क की बागडोर संभालनी है, आपने इसको पढ़ाना है और अच्छे से पढ़ाना है। बादशाह ने हुक्म दिया उस्ताद को। उस्ताद ने बहुत अच्छे से पढ़ाया, दीनी और दुनियावी तालीम सिखाई, बहुत अच्छा सब चल रहा था। लेकिन जब आखिरी दिन था, जो आपकी स्कूल है, दरसगाह है, जिससे भी, तो उस्ताद ने बच्चे को बहुत मारा, इतना मारा इतना मारा कि उसकी कंडीशन नहीं थी खुद से वापस जाने की। बादशाह का बेटा था, शहज़ादा था, सारी ज़िंदगी बहुत अच्छा पढ़ा, सारा एजुकेशन का एक बैकग्राउंड बहुत खूबसूरत रहा, ज़बरदस्त रहा, और उसके बावजूद जो है वो आखिरी दिन जब उस्ताद से अप्रिसिएशन मिलनी थी, हौसला मिलना था, बेस्ट ऑफ लक कहा जाना था, इतनी मार। शहज़ादा बहुत परेशान हुआ, जाके जब घर पहुंचा तो वालिद जो कि बादशाह थे, बहुत बड़े बादशाह थे, शिकायत की कि उस्ताद ने बहुत मारा है। बादशाह जो है वो बड़ा फ़हम परस्त था, उसने कहा कि उस्ताद है, उस्ताद मारेगा नहीं तो किसी वजह से मारा होगा, बेवजह नहीं मारा। शहज़ादा बहुत परेशान हुआ क्योंकि उस वक्त पावरलेस था, बाप बादशाह था, उसने कह दिया कि उस्ताद ने मारा तो कोई मसला नहीं है, किसी वजह से मारा होगा। शहज़ादा, ये चीज़ शहज़ादे के दिल में बैठ गई, जहन में बैठ गई, अनकॉन्शियस में बैठ गई। रोज़ सोता तो उसको ख्याल आता कि आखिर उस्ताद ने क्यों मारा था, इतनी हिम्मत, इतनी जुर्रत नहीं, इतनी ताकत नहीं कि जाके उस्ताद से पूछ सके। एक वक्त आया कि शहज़ादा जो है वो तख्त पे बैठ गया, बादशाह बन गया, सारों को बुलवाया, पैगाम भेजा गया, पहला हुक्म जारी करना था। पहला हुक्म जारी किया, मेरे उस्ताद को बुलाओ। बड़े हैरान लोग कि क्या पहला हुक्म सादिर किया भी है तो वो ज़ईफ़ उस्ताद अरसे से रिटायर हो चुका, उसको क्यों बुलाया। सल्तनत पे बैठे हैं शहज़ादा साहब, अब बादशाह बन गए हैं, उस्ताद आया, झुकी हुई कमर, ज़ईफ़ हालत, और आके मुबारकबाद दी बादशाह सलामत को। और फिर कुछ इंतज़ार किए बगैर शहज़ादा क्योंकि पावर में आ चुका था, पूछा उस्ताद जी क्यों मारा था, पूछना चाहता हूँ, इससे पहले पावर नहीं थी, ताकत नहीं थी, पूछने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन पूछना चाहता हूँ, रोज़ रात को नींद नहीं आती, वो दर्द जो आपने ज़ख़म दिए थे वो जिस्म से तो चले गए लेकिन रूह पर लगे हैं, रोज़ रात को ये सोच के सोचा हूँ कि आखिर उस्ताद ने क्यों मारा था, मेरी गलती क्या थी। इस पर उस्ताद जो है वो मुस्कराते हैं और कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं ज़िंदा हूँ इस दिन के लिए, और मेरी ख्वाहिश थी कि इस दिन जो है वो तुम बादशाह बनो तो मैं ज़िंदा हूँ और तुम पूछो मुझसे।
कहते हैं कि तुम में ताकत नहीं थी, तुमने शिकायत की, बादशाह ने बात नहीं सुनी और तुम शिकायत लेके मेरे पास नहीं आ सके, और आज तुम्हारे पास पावर आई है तो तुमने सबसे पहले मुझे बुलाया। इंसाफ करोगे, बादशाह बन गए हो तो बहुत से लोग होंगे जो कि कमज़ोर हैं, ताकत नहीं है उनके पास, सवाल नहीं कर सकेंगे, लेकिन एक दिन जब इंसाफ का दिन आएगा, अल्लाह ताला का सामना करना पड़ेगा, तो वहाँ पे वो फ़ौरन पूछेंगे जब तुम्हारी तरह ताकतवर हो जाएंगे। तो ये वजह थी उस दिन तुम्हें मारने की, और मैं मुंतज़िर था कि तुम जब बादशाह बनो तो मैं तुम्हें ये सबक सिखा के जाऊँ, क्योंकि ये आखिरी सबक था जो मैं उस दिन नहीं सिखा सकता था। तो ये बड़ा एक खूबसूरत अंदाज़ था बताने का उस उस्ताद का, और वो सारी ज़िंदगी एक रंजिश शहज़ादे के जहन में रही और फिर उसकी बेस पे उसने आगे अपनी जो है वो बादशाहत की, क्योंकि वो सबक वो उसी दिन सीख सकता था जब उसने बादशाह बनना था। तो ये सब चीज़ें बड़ी लिंक्ड हैं कि आपके जो तरबियत करने वाले हैं वो किस तरह से आपकी तरबियत करते हैं। तो same is the concept behind movie जो animal है। और फिर बहुत से लोग एतराज़ कर रहे हैं कि उसको नफ्सियाती क्यों नहीं दिखाया गया एंड पे। तो Animal movie के नाम से आपको नहीं पता चल रहा कि some animals are lying between us और वो सोसाइटी का हिस्सा है, मुअज़्ज़ज़ शहरी हैं, लेकिन उनका ये जो वहशी जानवर है वो उस वक्त जो है वो सामने आता है जब वो किसी कमज़ोर का सामना करते हैं। आप खुद पावर में होते हैं और अपने से कमज़ोर पे अपनी ये जो हैवानियत है वो दिखाते हैं। तो बहुत खूबसूरती से इस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया गया है, लेकिन थोड़ा सा मैस्कुलिनिटी और मिसोजिनी में थोड़ा सा एक जो डिफरेंस था और वो उस चीज़ को शायद जस्टिफाइड नहीं कर सके directors, producers, writers, but overall ये एक फंटास्टिक movie है। और इस तरह की आपको बहुत सारी अगर हिस्ट्री में देखें तो आपको इस बेस पे बहुत सारी मूवीज़ नज़र आएंगी। गॉडफादर जो एक बहुत मारूफ नावल है और पाकिस्तान में तो इसका बहुत दफ़ा हवाला दे दिया गया है, इसी तरह के कुछ कॉन्सेप्ट पे बनी हुई थी। इसी तरह से इंडियन इंडियन अपनी movie है इन्हीं की जो अभी सीरीज़ बनी है संदीप साहब की, कबीर सिंह, इसी को थोड़ा सा आप कहें कि इसी कॉन्सेप्ट को लेके चला गया है। तो ये ओवरऑल एक बेहतरीन movie है, आप इसके कॉन्सेप्ट पे ज़रूर criticise कर सकते हैं, बट इस चीज़ से डिनाई नहीं कर सकते कि यही साइकोलॉजिकल या टॉक्सिसिटी का शिकार पर्सनैलिटीज़ आपके दरमियान मौजूद होती हैं। मैं बिल्कुल ये नहीं कहूँगी कि ये सिर्फ मर्द होते हैं, ये वो लोग होते हैं जो पावर में होते हैं और फिर अपने आप को अल्फ़ा मैन या अल्फ़ा विमेन समझते हुए अपने से कमज़ोर पे हर वो तरीका आजमाना चाहते हैं अपने गुस्से को निकालने का। इसमें बहुत सारी कैटेगरीज़ हैं। अगर आप मर्डरर को देखो, आप एक रेपिस्ट को देखो, किसी भी क्रिमिनल को देखो, तो कहीं ना कहीं वो इसी एक इसी एक गलत फहमी का शिकार होता है कि वो पावरफुल है। और जब आप पावर की गलत फहमी का शिकार होते हैं तो फिर आप टॉक्सिक पर्सनैलिटी बन जाते हैं, जो कि इस movie में दिखाया गया है।